तो एसएससी सीजीएल की मेरे भाई यहाँ पर कहानी क्या है, ज़रा एक छोटे से एग्जाम को हम उठाते हैं। एसएससी सीजीएल में हर साल कम से कम यहाँ पर 20 से 25 लाख मेरे भाई फॉर्म भरे जाते हैं। इतने लाख आपके फॉर्म भरे जाएँगे, ये बात की गारंटी है कि इतने लाख लोग मेरे भाई फॉर्म को भरते हैं, फॉर्म अप्लाई करते हैं। उसमें से सेंटर पर पहुँचने, देखो एक वास्तविकता भी है जिसको अभी आप जानोगे और हम डेटा के आधार पर बात कर रहे हैं। इतने लाख लोग फॉर्म भरने जाते हैं, इस 20 से 25 लाख फॉर्म की अगर हम बात करें तो पेपर देने इसमें से कितने लोग जाते हैं, तो पेपर देने मेरे भाई यहाँ पर 14 से 15 लाख लोग पेपर देने जाते हैं। 10 लाख लोगों का तो मेरे भाई पता ही नहीं चलता यहाँ पर कि वो गए तो गए कहाँ पे, और इतने लोग मेरे भाई जो है यहाँ पर लास्ट में पेपर देते हैं, मतलब यहाँ पर अगर आप बोलोगे तो वो एग्जाम में अपीयर होते हैं, परीक्षा में अपीयर होते हैं। ठीक है, इन 14 से 15 लाख लोगों के बीच में मेरे भाई जो प्री जो निकलता है यहाँ पे, अब इस बार देखेंगे अगर आप तो हर बार जो एग्जामिनर है वो लगभग 10 गुना, 12 गुना, 14 गुना लोगों को यहाँ पर मेंस के लिए सेलेक्ट करता था। इस बार उन्होंने लगभग 8 गुना, वैकेंसी का 8 गुना, यानी वैकेंसी हमारी अगर 8,000 है तो उसका 8 गुना 64,000 लोगों को उन्होंने मेंस में भेजा है। तो लगभग अगर हम बात करें तो जो 14 से 15 लाख लोग जो है वो अपीयर होते हैं, उसमें से हमारा प्री कितने लोगों का होता है, तो प्री जो है लगभग लगभग अगर हम बात करें तो 1.5 से 2 लाख लोगों का यहाँ पर, 1.5 लाख तो मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया, बट फिर भी एक अप्रोक्सीमेट मान के चलें तो 1.5 से 2 लाख लोगों का मेरे भाई यहाँ पर प्री में SELECTION होता है। प्री का वो क्लियर ऑफ कट ऑफ कर पाते हैं। उसमें से मेंस के लिए मेरे भाई कितने लोग जा पाते हैं जो मेंस देंगे, 60,000 से 70,000 लोग जो हैं यहाँ पर मेंस के लिए जा पा रहे हैं अभी के डेटा के अनुसार अगर हम बात करें तो। और यहाँ पर जो ये 60-70 हज़ार लोग जो ये मेंस का पेपर देंगे तो उनमें से मेरे भाई रिजल्ट कितने लोगों का आना है, तो रिजल्ट हमारा आना है यहाँ पर 8,000 से लगभग 9,000 के बीच में, जो कि हमारी वैकेंसी होती है। ठीक है, तो अगर आप परसेंटेज निकालने की बात करें तो ज़रा देखिए 25 लाख में मेरे भाई सिर्फ 8000 लोगों का SELECTION हो रहा है। यहाँ तक पहुँचते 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 मेरे भाई हालत ख़राब हो जाती है। लगभग 400 सीटों में एक सीट आपका होता है, लगभग 300 सीट, बिल्कुल वो हमारा थोड़ा सा पता नहीं क्या फॉल्ट आ रहा था। यहाँ पर लगभग 400-500 सीट में मेरे भाई एक बच्चे का SELECTION हो पा रहा है यहाँ पर, इतना समझ लीजिए। तो अगर हम अप्रोक्सीमेट अगर एसएससी में ही बात करें सीजीएल को लेकर तो 400 से लेकर 500 बच्चों में मेरे भाई सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक जो है पेपर आपका एक जो है वैकेंसी यहाँ पर आ रही होती है। ठीक है, यानी जिस कोचिंग में आप पढ़ रहे हैं अगर उस कोचिंग में 400 विद्यार्थी हैं तो उन 400 विद्यार्थियों में लगभग आप यूँ समझ लीजिए कि सिर्फ एक बच्चा सेलेक्ट होकर जाने वाला है। ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का। तो मेहनत थोड़ी तगड़ी आपको करनी पड़ेगी यहाँ। यहाँ पर मेरा जो कंसर्न था आपको समझाने का था कि जो कंपटीशन है वो लगभग एक सीट पर कितना है। जैसे अगर हम बात करते हैं टोटल जो अप्लाइड कैंडिडेट है, जितने लोगों ने मेरे भाई यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है और जो यहाँ पर बाद में मेरे भाई क्या हुए हैं तो एक तरीके से सेलेक्ट हुए हैं। तो अप्लाइड और SELECTION का जो रेशियो है वो हमारा कितना है, तो अप्लाई करने वाले लोग जो हैं वो 25 लाख हैं। तो एक तरीके से मान के चलते हैं हम यहाँ पर कि 24 लाख लोगों को हम ले लेते हैं कि भैया इतने लोगों ने अप्लाई किया था यहाँ पे, क्या ही दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख और एक और लगा लीजिए, हालांकि एक लाख में पाँच जीरो होता है, आप ऐसे याद रख सकते हैं। सर एक लाख में पाँच जीरो तो 24 लाख में चौबीस इंटू पाँच जीरो, और सेलेक्ट होने वालों की संख्या हमारी कितनी है तो लगभग आपकी 8000 है। अब यहीं से आप अपना SELECTION रेशियो देख लीजिए, तो आप बोलेंगे सर देखिए हमारा SELECTION रेशियो कितना है, जो कि हम आपको बोल रहे थे कि लगभग अगर 300 बच्चा अप्लाई करता है तो उसमें सेलेक्ट कितना हो रहा है, तो एक बच्चा हमारा सेलेक्ट हो रहा है। ये पॉइंट हमें आपको समझाना था। हम परसेंटेज परसेंटेज कहीं और पे चले गए और एक बटे तीन सौ मतलब वो फिर अलग अलग ही वैल्यू आएगी आपकी यहाँ पे, ठीक है। तो 300 बच्चों अगर अप्लाई करते हैं तो उसमें मात्र यहाँ पर एक बच्चा जो है वो सेलेक्ट हो रहा है। ये आपका सक्सेस रेट हो जाता है किसमें, तो ये आपका सक्सेस रेट हो जाता है मेरे भाई यहाँ पर SSC CGL में। देख लीजिए कि ये आपका सक्सेस रेट है, और लगभग CGL में अगर ये हाल है तो बाकी परीक्षाओं में भी ऐसा हाल होगा। इसीलिए हम आए दिन बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है, कि अपने आप को थोड़ा बेहतर करते चले जाओ, थोड़ा शानदार बनाते चले जाओ, ठीक है। जितना मेहनत करोगे उतना अच्छा है, क्योंकि ये भीड़ जो है ये खा जाएगी। रैट रेस होता है मेरे भाई, यहाँ पर रैट रेस हमारा चल रहा है, और रैट रेस के केस में अगर आप अपने आप को बेहतर नहीं करते चलोगे तो मामला खत्म होता चला जाएगा। ध्यान पसंद आ गया मेरे भाई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। ऐसे ही अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशंस के लिए, ऐसे ही अच्छी अच्छी बातों के लिए मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा, ठीक है, ताकि आपको और भी नॉलेज की बातें हम आपको बताते रहें और आप सीखते रहें और जीवन में आगे बढ़ते रहें। कहीं पर कोई भी मेरी बातों से वैल्यू मिले, थोड़ा मोटिवेशन मिले, कहीं आगे मिले तो अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाना।